हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे YouTube channel Hindi ki padhaai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग class 5 की हिंदी पुस्तक RIMJHIM 5 का, RIMJHIM 5 का पाठ नंबर 15 BISHAN KI DILERI, इस पाठ का शब्दार्थ एवं सारांश देखने जा रहे हैं। तो अगर आपने पिछले किसी वीडियो को मिस किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक उपलब्ध मिलेगा, उसे क्लिक करके आप किसी भी पिछले वीडियो को बड़े आराम से देख सकते हैं। तो आइए हम लोग इस पाठ की शुरुआत करते हैं। पाठ का नाम है BISHAN KI DILERI। तो इस कहानी का कुछ शब्दार्थ पहले हम देख लेते हैं। जख्मी, जख्मी का मतलब होता है घायल। तड़के, तड़के का अर्थ होता है बहुत सुबह या भोर में, जिसे हम इंग्लिश में अर्ली मॉर्निंग भी बोलते हैं। सहम कर, सहम कर का मतलब होता है डर कर, भयमुक्त या, भययुक्त या फिर खौफजदा। तय किया, तय किया का मतलब होता है बच्चों निश्चित किया। आहट, आहट का मतलब किसी के आने की आवाज़। खामोशी, खामोशी का मतलब है चुप्पी या फिर स्तब्धता। अजनबी, अजनबी का अर्थ होता है अनजान व्यक्ति या फिर अपरिचित, जिससे कि हम परिचित ना हों। रोबदार, रौबदार का मतलब होता है प्रभावशाली व्यक्ति या फिर करकदार व्यक्ति। पल्लू, पल्लू का मतलब होता है आंचल। कामयाब, कामयाब का अर्थ है सफल। अब हम लोग इस पाठ के सारांश को देख लेते हैं। तो इस पाठ में हम लोग देखेंगे कैसे एक बच्चा बड़ी बहादुरी से सामना करता है प्रतिकूल परिस्थिति का। BISHAN KI DILERI पाठ का सारांश। सुबह सुबह 10 वर्ष का बिशन घर से बाहर निकल आया। वह रोज इसी समय इसी रास्ते से कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर उनकी पत्नी से पढ़ने जाता था। तो बिशन नाम का एक बच्चा है 10 वर्ष का, जो कि कर्नल दत्ता की पत्नी से रोज़ दिन पढ़ने के लिए जाता है। अचानक उसे गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी। तो वो जिस रास्ते से रोज़ जाता था आज भी उसी रास्ते से जा रहा है। उस रास्ते में काफ़ी जंगल जैसा है, काफ़ी पेड़ पौधे हैं। तो अचानक उसे आज गोली चलने की आवाज़ सुनाई देती है। थोड़ी देर बाद 2-3 गोलियां एक साथ चली। गोलियों की आवाज़ से पूरी घाटी गूंज गई। तो ये जो कहानी है ये घाटी की है, यानी कि पहाड़ों के बीच जो जगह होता है जहाँ पर लोग वहाँ पर अपना घर बनाकर रहते हैं उसे घाटी बोलते हैं। तो ये पहाड़ी किसी स्थान की कहानी है। वो कहाँ है वो स्थान, उत्तराखंड के बारे में बताया गया है।
बिशन डर गया और पेड़ों की आड़ में छिप गया। तो जैसे ही लगातार गोलियों की आवाज़ आने लगी तो बिशन चूँकि दस साल का छोटा बच्चा था तो वो डर गया और पेड़ों की आड़ यानी कि पेड़ों के पीछे वो छिप गया। अभी वह सोच ही रहा था कि गोली किसने और क्यों चलाई होगी कि तभी एक ओर की आवाज़ आई, एक ओर से आवाज़ आई। तो जब भी वो सोच ही रहा था ये सारा कुछ, तभी उसे एक तरफ से कुछ आवाज़ सुनाई दिया। अचानक बिशन को गोली चलने का कारण समझ में आ गया। तो अब बिशन समझने लगा है क्योंकि वो वहीं का बाशिंदा है और अक्सर इस तरह की बातें वो सुनता है, जानता है, तो अब उसको कुछ समझ में आ रहा है। दरअसल शिकारी गेहूँ के खेतों में दाना चुनते तीतरों को मारने के लिए उन पर गोली चलाते हैं। तो समझ जाता है कि यहाँ पर ये प्राय होता है कि गेहूँ के खेत में जो तीतड़ जो होते हैं पक्षी, वो जब दाना चुनने आते हैं तो शिकारी उनका गोली चलाकर शिकार करते हैं। बिशन दुखी हो गया। तो बिशन, चूँकि बिशन भी, बिशन एक छोटा बच्चा है लेकिन वो काफ़ी संवेदनशील है, तो इस तरह की बातों से दुखी होता है कि इन बेजुबान पक्षियों को शिकारी क्यों इस तरह से शिकार कर लेते हैं। तो बिशन दुखी होता है। वह समझ गया कि शिकारी ही तीतरों पर गोलियां चला रहे हैं। फिर तो वह पेड़ों के बीच से निकलकर खेतों के किनारे किनारे चलने लगा। तो अब वो समझ गया कि ये, ये जो गोली चलने की आवाज़ें आ रही हैं वो शिकारियों के द्वारा चलाया जा रहा है। तो अब वो क्या किया कि पेड़ से बाहर निकल करके खेत के किनारे किनारे चलते हुए आगे बढ़ने लगा। चलते चलते उसने शिकारियों को सबक सिखाने का निर्णय ले लिया। तभी उसकी नज़र एक घायल तीतर पर पड़ गई। उसने स्वेटर उतार कर उस, उस पर डाल दिया। किस पर? तीतर पर डाल दिया। चूँकि ये घाटी की कहानी है तो वहाँ पर हमेशा ठंड रहता है, इसलिए उस दिन भी बिशन स्वेटर पहन के रखा हुआ था और जैसे उसे घायल तीतर दिखता है तो उसे वो स्वेटर से ढक देता है और जब वह स्वेटर में फंस गया तो उसे पकड़ लिया। किसे? तीतर को। उसने उसे सीने से चिपका लिया और तेज़ी से पहाड़ी की ओर दौड़ पड़ा ताकि किसी शिकारी की नज़र उस पर ना पड़े। तो शिकारी जो कि तीतर का शिकार किए थे वो उसके सामने में बिशन के सामने में दिखता है जब बिशन को, तो बिशन क्या करता है कि तो वो डर रहा था कि कहीं किसी की नज़र उस पर पड़ ना जाए, लेकिन जिस बात का उसे डर था वही हुआ। तो अभी बिशन डर ही रहा था, सोच ही रहा था कहीं किसी शिकारी की नज़र उस पर पड़ ना जाए, लेकिन तभी अचानक वही कुछ हो जाता है। वह कुछ ही दूर गया होगा कि पीछे से किसी की भारी आवाज़ सुनाई दी, लड़के रुक जा, नहीं तो मैं गोली मार दूंगा। तो वो शिकारों शिकारी लोगों का तीतर लेके जा रहा था चुपचाप।
लेकिन शिकारी में से किसी का नज़र उस पर पड़ गया और उसने चेतावनी दिया कि रुक जाओ, नहीं तो गोली मार दूँगा। बिशन का दिल तेज से धड़कने लगा। घर डर के बावजूद उसने आगे बढ़ना जारी रखा। अचानक शिकारी उसके काफ़ी नज़दीक आ गया। वह गुस्से में चिल्ला रहा था, मैं तुझे देख लूँगा, तू मेरा शिकार चुरा कर नहीं ले जा सकता। तो वो जो शिकारी था अब बिल्कुल नज़दीक आ गया, फिर भी बिशन नहीं डरने का कोशिश कर रहा है और आगे बढ़े जा रहा है और शिकारी उसे धमकी दे रहा है कि तुम मेरा शिकार चुरा कर ले जा रहे हो, मैं तुम्हें देख लूँगा। बिशन के लिए आगे निकल कर भागने का रास्ता नहीं था, अतः उसने खेतों के छोटे रास्ते जो कांटेदार झाड़ियों से भरे थे से जाना निश्चित किया। तो अब उस सामने में चूँकि शिकारी आ गए थे तो अब सीधे रास्ते से उसके लिए जाना मुश्किल हो गया था। तो वो क्या किया, अपना रास्ता बदल के और जो थोड़ा कांटेदार खेत वाला रास्ता था उसमें चला गया, जहाँ पर कि शिकारी आसानी से नहीं पहुँच सकते थे। बहुत संभल कर चलने के बावजूद उसके हाथ पैर पर कांटों की बहुत सी खरोंचें उभर आई, लेकिन किसी तरह वह कर्नल दत्ता के फार्म हाउस के अंदर पहुँच गया। तो खुद को बचाते हुए किसी तरह से वो, हालाँकि उसके हाथ पैर छिल जाते हैं, फिर भी वो कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर पहुँच जाता है। तीतर को वह सीने से लगाए रहा। तो कितना भी परेशानी हुआ उसे, वो उसे कितना भी डर लगा, लेकिन वो उस घायल तीतर को पकड़कर अपने सीने से चिपकाए हुए चले जा रहा था। फार्म हाउस में काम खामोशी थी। एकाएक कर्नल दत्ता का अल्सेशियन कुत्ता भौंकने लगा। तो सब कुछ एकदम फार्म हाउस में, चूँकि बहुत कम ही लोग फार्म हाउस में रह रहे थे, इसलिए हमेशा खामोशी का माहौल रहता था। लेकिन अचानक कर्नल दत्ता का अल्सेशियन कुत्ता जो था वो भौंकने लग जाता है। अक्सर कुत्ता तो कब भौंकते हैं? जब कोई अनजान आदमी आता है। बिशन समझ गया कि शिकारी इधर ही आ रहे हैं। तो कुत्ता के भौंकने से बिशन समझ जाता है इस बात को कि कोई अनजान शिकारी यहाँ आया है। उसने झट तीतर को सुरक्षित स्थान पर छिपा दिया और बाहर निकल गया और शिकारियों की नज़र से बचने के लिए खपरेल की ढलावदार छत पर चिमनी के पीछे छिपकर बैठ गया। तो समझ गया कि शिकारी उसे ही ढूंढते ढूंढते आए हैं। तो वो क्या किया, तीतर को पहले छिपा देता है, उसके बाद खुद को भी वो छुपा लेता है। यहाँ उसे कोई नहीं देख सकता था, लेकिन यह सब कुछ देख सकता था। तो जहाँ पर वो छुपा था वहाँ पर कोई भी शिकारी उसे नहीं देख सकता था, लेकिन वह वहाँ से शिकारियों की पूरी एक्टिविटी सब कुछ को वो देख सकता था, क्रियाकलाप उनका। वह देख रहा था कि कर्नल साहब का अल्सेशियन कुत्ता कैसे इधर ही चले आ रहा, इधर ही चले आ रहे शिकारियों को देखकर भौंके जा रहा था। तो वो सब कुछ देख रहा था किस तरह शिकारी जब सामने आ रहे हैं तो कुत्ता जो है वो लगातार भौंक रहा है।
आखिरकार शिकारी कर्नल साहब के नज़दीक पहुँच ही गए। उन्होंने कर्नल साहब से कहा कि अभी अभी एक लड़का हमारे शिकार तीतर को लेकर आपके यहाँ छिपा है, हम उसे ही ढूंढ रहे हैं। तो शिकारी उसके घर पर पहुँच जाते हैं कर्नल साहब के और उनसे बोलते हैं कि एक छोटा लड़का जो कि आपके घर में आकर छुपा रहा है, हमारा तीतर लेके आ गया है, हम उसे ही ढूंढ रहे हैं। कर्नल साहब आपे से बाहर हो गए। उन्होंने शिकारियों को खूब डांटा और वहाँ से भगा दिया। तो कर्नल साहब चूँकि मिलिट्री के इंसान हैं तो वो उन शिकारियों को डांट कर भगा देते हैं। बिशन चिमनी के पीछे से देख और सुन रहा था ये सब कुछ। शिकारियों के जाते ही वह घायल तीतर को लेकर घर की मालकिन, घर की मालकिन कौन है वहाँ पर? कर्नल दत्ता की पत्नी, तो वो उनके पास पहुँच जाता है। कर्नल साहब भी वहाँ पहुँच गए। फिर दोनों ने मिलकर तीतर का उपचार किया। कर्नल साहब की पत्नी उसे दिला, दलिया खिलाया। फिर बिशन उसे लेकर, तीतर को लेकर के वो घर चला जाता है। तो इस तरह से एक बच्चा कितना दयालु लेकिन साहसी बच्चा था, इसकी ये कहानी थी। बच्चों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा, तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। साथ ही साथ अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरा जब भी नया वीडियो आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। बहुत जल्दी ई वी एस की वीडियो लेकर के भी मैं आने वाली हूँ। धन्यवाद बच्चों, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।